Hello, this is Diksha Namdev, welcome to Initiation Classes. आज मैं आपके सामने Indian Airforce Recruitment 2021 का लेटेस्ट Notification लेकर आई हूँ। तो जो भी कैंडिडेट भारतीय वायुसेना में भर्ती होना चाहते हैं उनके लिए बड़ा मौका है। यहाँ पर टोटल तीन सौ सत्तावन पोस्ट हैं। Indian Airforce common admission test की यदि हम बात करें तो आपको पता होना चाहिए वायुसेना की ये आम प्रवेश परीक्षा जो है ये भारतीय वायुसेना द्वारा ही आयोजित की जाती है। Indian Airforce का कॉमन एडमिशन टेस्ट जो है वो मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स के लिए एक बड़ा मौका होता है, जो भी भारतीय वायुसेना में फ्लाइंग ब्रांच में शॉर्ट सर्विस कमीशन और टेक्निकल या Non Technical दोनों भूमिकाओं के लिए ग्राउंड ड्यूटी में स्थायी कमीशन या शॉर्ट सर्विस कमीशन दोनों के लिए शामिल होना चाहते हैं। कैंडिडेट्स का जो सिलेक्शन है वो ऑनलाइन एग्जाम और वायुसेना चयन बोर्ड यानी कि ए एफ एस बी के इंटरव्यू में उनके प्रदर्शन के आधार पर किया जाता है। ग्राउंड ड्यूटी यानी कि टेक्निकल शाखाओं का चयन करने वाले जो उम्मीदवार हैं उनको AFCAT और इंजीनियरिंग नॉलेज टेस्ट यानी कि ई के टी दोनों में ही उपस्थित होना जरूरी होता है। ओके, तो यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा एग्जाम का नाम है Airforce कॉमन एडमिशन टेस्ट। आयोजित किसके द्वारा किया जा रहा है? भारतीय वायुसेना के द्वारा। ये नेशनल लेवल का एक एग्जाम होता है और साल में दो बार होता है। ऑनलाइन मोड से ये एग्जाम होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे हम सिलेबस की भी बात करेंगे। कॉमन एडमिशन टेस्ट जो है और ई के टी जो है इंजीनियरिंग नॉलेज टेस्ट दोनों की ही, ओके, कि सिलेबस में क्या-क्या आएगा, साथ-साथ एग्जाम पैटर्न को भी हम देखेंगे। ये बात आप ध्यान रखें, एग्जाम का जो मीडियम होगा वो इंग्लिश होगा। ओके, इंग्लिश आपको आनी चाहिए क्योंकि परीक्षा का माध्यम इंग्लिश है। ओके, आगे बात कर लेते हैं। सबसे पहले कुछ Important Dates हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। एक जून दो हज़ार इक्कीस से एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे, जबकि अप्लाई करने की Last Date और फी पे करने की Last Date तीस जून दो हज़ार इक्कीस है, जबकि Exam Date और जो Admit Card है वो जल्द ही नोटिफाई किए जाएंगे। Application Fee की यदि हम बात करें तो AFCAT Entry के लिए दो सौ पचास रुपये यहाँ पर एप्लीकेशन चार्जेस सभी कैंडिडेट के लिए, चाहे मेल हो या फीमेल हो। Okay, NCC special and meteorology entry के लिए यहाँ पर कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। क्लियर है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं वैकेंसी डिटेल्स जो तीन सौ सत्तावन पोस्ट है, किस तरह से उनका डिस्ट्रीब्यूशन है। ब्रांच वाइज एलिजिबिलिटी डिटेल्स भी यहाँ लिखी हुई है। एंट्री टाइप लिखा हुआ है, किस तरह से आप एंटर होना चाहते हैं। AFCAT Entry है यहाँ पर, साथ साथ NCC Special Entry और meterology Entry. ओके, तो AFCAT Entry में भी ब्रांच है अलग अलग, टेक्निकल और Non Technical, फ्लाइंग है, Ground Duty Technical और इसके बाद ground duty Non Technical. Non Technical में यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन एंड लॉजिस्टिक और अकाउंट्स हैं। यहाँ पर एलिजिबिलिटी लिखी हुई है, क्या योग्यता आप में होना चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। NCC Special Entry और meterology Entry के लिए यहाँ पर ब्रांच नेम लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं, फ्लाइंग एंड meterology, और एलिजिबिलिटी भी यहाँ पर दी है। मैंने अभी आपको बताया Application Fee के बारे में। NCC Special Entry और meterology Entry में कोई भी चार्जेस आपको नहीं लगेंगे, जबकि Airforce common admission test entry के लिए दो सौ रुपये आपको पे करना होगा। यहाँ पर आप अच्छे तरीके से एलिजिबिलिटी को रीड कर सकते हैं। आगे हम बात कर लेते हैं Age Limit की। तो AFCAT Flying Batch की यदि हम बात करें तो 20 से 24 साल के बीच में आपकी एज होना चाहिए। Ground duty technical and Non Technical के लिए 20 से 26 साल आपकी एज होना चाहिए।
NCC Special और meteorology Entry के लिए भी यहाँ अलग-अलग एजेस हैं। मैं आपको सजेस्ट करूँगी अप्लाई करने से पहले आप लोग कंप्लीट Notification को अच्छी तरीके से रीड कर ले, उसके बाद ही अप्लाई करें। यहाँ पर आप ऑफिशियल वेबसाइट को देख सकते हैं, इस पर जाकर आप लोग कंप्लीट Notification को डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं।
एग्ज़ाम है फ्लाइंग और ग्राउंड ड्यूटी के लिए टेक्निकल और Non Technical समूह में ग्रुप ए के लिए भर्ती के लिए किया जाता है। एग्जाम की यदि हम बात करें तो जहां तक पॉसिबल है एग्जाम 21 से 22 अगस्त के बीच होने की उम्मीद है। अब एग्जाम पैटर्न की हम बात कर लेते हैं तो Airforce कॉमन एडमिशन टेस्ट में टोटल 100 क्वेश्चन होते हैं एमसीक्यू टाइप के, जो कि 300 नंबर के होंगे। जबकि EKT जो है इंजीनियरिंग नॉलेज टेस्ट, इसमें टोटल 50 क्वेश्चन होते हैं और इसकी मार्किंग होती है 150। ओके, परीक्षा के पाठ्यक्रम की यानी कि सिलेबस की यदि हम बात करें तो जो Airforce कॉमन एडमिशन टेस्ट है इसमें जनरल अवेयरनेस, इंग्लिश, संख्यात्मक क्षमता यानी कि न्यूमेरिकल एबिलिटी, रीजनिंग और सैन्य योग्यता संबंधित क्वेश्चन होते हैं। जबकि EKT में मैकेनिकल, कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो Indian Airforce के कॉमन एडमिशन टेस्ट से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन थी यहाँ पर मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। फिर भी यदि कोई डाउट रहा हो तो प्लीज़ कमेंट करें और यदि इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी हो, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ-साथ ऐसी अपडेट बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you.